हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए आखिरकार class-8 के Monthly Assessment जो नवंबर के थे वो जैक बोर्ड की तरफ से जारी कर दिया गया है। ठीक है, जैसा आप देख रहे होंगे ये कक्षा क्या है, 8 है, माह कौन सा, नवंबर है, सत्र 2021-22, पूर्णांक आपका 60 है। ठीक है, ये मासिक मूल्यांकन है Monthly Assessment class 8 का और ये नवंबर मंथ का है। ठीक है, आपके पास जो विषय हैं वो क्या है, हिंदी, इंग्लिश, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत। इस सारे सब्जेक्ट का हम लोग क्वेश्चन और उसके साथ आंसर को देखेंगे अभी। ठीक है, आप वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए ये जो हिंदी सब्जेक्ट है इसमें लिखा है नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न संख्या 1 और 2 का उत्तर दीजिए। आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा अपने से। ठीक है, हम लोग सीधा क्वेश्चन पे चलते हैं। आप वीडियो को रोक के इस पैराग्राफ को पढ़ लीजिएगा, तब आपको 1 और दो, दो क्वेश्चन इससे आएगा, वो दो क्वेश्चन समझ में आने लगेगा। ठीक है, चलिए देखिए, तो पहला क्वेश्चन है, चलती क्यों नहीं है जी, अभी चलेगी बस के बारे में यह किसका कथन है। ठीक है, तो ऑप्शन लिखा हुआ ए नंबर डॉक्टर साहब का है, बी लेखक के मित्र का है, ऑप्शन सी दिया है स्वयं लेखक का है और ऑप्शन डी दार का है। ठीक है, गस, बस कंपनी के हिस्सेदार का है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बस कंपनी के हिस्सेदार का है, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में लिखा है पूजा करने योग्य वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा, तो इसके लिए आंसर हो जाएगा बी, है ना, पूजनीय होगा। क्या होगा, पूज्यनीय, पूज्यनीय, इसको आपको याद रखना है। देखिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा क्वेश्चन नंबर 3 में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित शब्दों में ईक इत प्रत्यय लगाकर नए शब्द बनाइए। आपको दिन का एक शब्द यहाँ लिखना है, बनाना है ईक जोड़ के, इतिहास का भी जोड़ के बनाना है और नीति का। तो हम लोग सीधा देख लेते हैं क्या होगा इसका आंसर। चलिए तो देखिए दिन का क्या हो जाएगा, दैनिक, इतिहास का हो जाएगा ऐतिहासिक और नीति का हो जाएगा नैतिक, और सप्ताह यहाँ पर नीचे है क्वेश्चन तो यहाँ हम लिख दिए सप्ताह, है ना, सप्ताह का हो जाएगा साप्ताहिक। ठीक है, चलिए अब हम अगला 4 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में लिखा है लेखक को लोगों ने शाम वाली बस से सफ़र ना करने की सलाह क्यों दी। ठीक है, तो हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर हो जाएगा लेखक को लोगों ने शाम वाली बस से सफ़र ना करने की सलाह इसलिए दी क्योंकि लोगों को बस की सच्चाई का पता था, अर्थात वे उसकी जर्जर दशा से परिचित थे। बस कब कहाँ खराब हो जाए कुछ कहा कहना मुश्किल था। बस यात्री को गंतव्य तक ठीक से पहुँचा ही देगी यह कहना मुश्किल था। ठीक है, ये कारण था। तो ये क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर हो गया। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में लिखा है निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। ये पंक्ति है, इसका पूरा आपको अर्थ बताना है क्या होगा। आप पढ़ लीजिए, मैं अर्थ बताता हूँ, सीधा आंसर को देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो जाएगा, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक भाषा मंजरी में संकलित कवि राम का भरत को संदेश से उद्धत की गई है, जिसके कवि तुलसीदास हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम लोग इसका आंसर। देखिए श्री राम ने भरत के आग्रह पर अपना खड़ाऊ प्रेम पूर्वक उन्हें सौंप दिया। भरत ने खड़ाऊ को अपने माथे से लगा लिया। भरत के लिए ये खड़ाऊ मानो उनकी प्रजा की की रक्षा के लिए दो पहरेदार के समान है। उनके प्रेम रूपी रत्न को सहेज कर रखने वाला सीप है। जाप करने के लिए राम नाम के दो अक्षर हैं। रघुकुल की रक्षा करने के लिए दो किवाड़ हैं तथा सेवा रूपी धर्म की राह दिखाने वाले दो नेत्र हैं। ठीक है, भरत खड़ाऊ के रूप में ऐसा सहारा पाकर बहुत आनंदित हुए। उन्हें महसूस हुआ जैसे श्री राम और सीता ही उनके साथ हैं। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम लोग। अब देखिए हिंदी सब्जेक्ट में पांच ही क्वेश्चन था, हम लोग का पांच क्वेश्चन हिंदी का कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए आपके सामने इंग्लिश सब्जेक्ट आया। ठीक है, अब इंग्लिश को हम लोग देखते हैं। तो इंग्लिश का पहला क्वेश्चन लिखा है, there's a hush around the ground, what does what does this line suggest in the poem when Sachin walks out to bat. ठीक है, आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है। ए ऑप्शन में लिखा हुआ है it is noisily around, B में लिखा है it is silent all around the ground, C में लिखा हुआ है the ground is surrounded by crowds, और डी में लिखा हुआ है there is a rush around the ground. ठीक है, इस चारों में से आपको सही आंसर कौन सा होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? ऑप्शन नंबर बी, ये वाला। आपको ऑप्शन बी पे टिक लगाना है। ठीक है, ऑप्शन बी पे आपका टिक लगेगा। चलिए चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में लिखा है which word means blocked with thick wet matter. क्या होगा इसमें से? तो देखिए ऑप्शन ए में दिया है वाप्टेड, ऑप्शन बी में दिया है क्यूग्रिमाइड, ऑप्शन सी में दिया हुआ है वाटर गॉल्ज्ड, ठीक है, और डी में दिया है क्लोज्ड, क्लोगेज्ड। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ये। ठीक है, आपको लिख लेना ये वाला। ठीक है, चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा हुआ है how does Sachin hit the ball according to Ruskin Bond. ठीक है, आपको रस्किन बॉन्ड के अनुसार बताना है सचिन जो हिट करता है बॉल को उसके अनुसार किस तरह, है ना। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर को देखते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर, क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा according to Ruskin Bond Sachin steps out and gives the ball a handsome clout, handsome clout. ठीक है, ये इसका आंसर हो गया। आप इसको नोट कर लीजिए, आप वीडियो को पॉज करके वीडियो को रोक के आप अच्छा से लिख लीजिएगा कॉपी में। ठीक है, चलिए तो हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर।
देखिए question number four, question number four में लिखा है write the two rules among the rules of new religions as framed by Sneha in chapter a new religion. आपको एक चैप्टर है आपके इंग्लिश सब्जेक्ट का ए न्यू रिलीजन्स, उसके अनुसार उसमें आपको स्नेहा का जो रिलीजन से संबंधित दो रूल है उस दो रूल को बताना। उनका तो रूल बहुत है, चार पाँच गो, लेकिन आपको दो गो ही रूल बताना है। तो हम लोग सीधा इसका आंसर की ओर चलते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार का आंसर क्या होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग का जो फोर था उसका आंसर, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर यहाँ लिखा हुआ है Sneha's rule for a new religion. A number, the sun is our father because he gives us energy, और बी में लिखा है the earth is our mother because she sustains us. ठीक है, आपको दो ही रूल बोला गया था तो इसीलिए यहाँ हम लोग दो ही रूल लिखेंगे। ठीक है, चलिए हम लोग अब क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। देखिए question number five, question number five में लिखा है arrange the events in correct orders as given in the poem when Sachin walk out to bat. ठीक है, आपको इसको ऑर्डर में सजाना है। ठीक है, तो इसके पहले मैं नंबर आपको लिख के दिखाता हूँ। देखिए नंबर लिखते हैं, देखिए आपको लिख लेना है। तो सबसे पहले जो यहाँ पर दो नंबर लिखा है ना, इसके पहले कितना है, एक है, तो ये सबसे पहले ये लिखना है आपको। ठीक है, ये दो नंबर सबसे पहले लिखना है, उसके बाद कौन आएगा, उसके बाद ये वाला आएगा सचिन लुक्स अराउंड। ठीक है, ये तीसरा वाला दो नंबर पे आएगा, उसके बाद चौथा जो यहाँ नंबर दिया है चौथा, वो तीन नंबर पे आएगा। मतलब तीसरा नंबर पे आपको इसको लिखना है voices of the spectators are loud. ठीक है, उसके बाद आपको चार नंबर पे इसको लिखना है, ये जो एक नंबर है ना ये चौथा नंबर पे आएगा, in whatever way a bowler bowls. ठीक है, उसके बाद पाँच नंबर में आपको ये आखिरी जो है आपका आठ नंबर क्वेश्चन इसको लिखना है। इसको देखिए यहाँ पर ये जो आठ नंबर है ना ये पाँच नंबर पे लिखना है आपको सजा के। ठीक, उसके बाद छः नंबर में आपको इसको लिखना है। ठीक है, देखिए यहाँ छः लिख दिए हैं, उसके बाद इसको लिखना है ये सात नंबर पे, और आखिरी आठ नंबर में आपको इसको उतारना है। ठीक है, टोटल आठ था। तो इस तरह यहाँ आगे लिखा हुआ, आप इसे नोट कर लीजिए अच्छा से वीडियो को रोक के। ठीक है, चलिए अब हम लोग का जो इंग्लिश था उस पर पाँच ही क्वेश्चन था, तो हम लोग का इंग्लिश पूरा क्या हो गया, कंप्लीट। अब नेक्स्ट देखते हैं कौन सा सब्जेक्ट का है। चलिए तो हम लोग गणित को सॉल्व करते हैं। देखिए तो गणित का पहला क्वेश्चन आपके सामने है, संख्या two four three six x eight five में एक्स का उपयुक्त मान क्या होगा जिससे यह संख्या तीन से पूरी पूरी विभाजित हो जाए। आपको x का मान या तो दो होगा या तो पाँच होगा या तो आठ, या आपको बताना है तीनों, तीनों तो नहीं हो सकता, एक ही होगा, तीनों। अच्छा तीनों भी हो सकता है ना, हम लोग चेक करके देख लेंगे। चलिए तो हम लोग पहले इसको सॉल्व करते हैं। देखिए आपको पता होगा तीन का रूल क्या है, सभी संख्याओं का योग अगर तीन के पहाड़ा में आ जाए यानी तीन से डिवाइड हो जाए तो हम लोग का क्या हो जाएगा, पूरा पूरी तीन से डिवाइड होता है ना। तो हम लोग पहले जोड़ेंगे सभी संख्याओं को, तो क्या है संख्या दो है जोड़ चार जोड़ तीन जोड़ छः जोड़ उसके बाद क्या है एक्स जोड़ आठ जोड़ पाँच। आप सबको जोड़िए, सबको जोड़ के कितना आएगा अट्ठाईस, जोड़ क्या बचेगा एक्स, तो एक्स का मान क्या बैठेगा दो, क्योंकि अट्ठाईस जोड़ दो कितना होता है तीस, और तीस किसके पहाड़ा में आता है तीन के पहाड़ा में, है ना। तो हम लोग का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में लिखा है संख्या ए बी सी के लिए कौन सही है, ठीक है। तो देखिए ए जो है वो किसके जगह में सैकड़ा की, यानी एक सौ ए जोड़ बी क्या है दहाई के जगह में, यानी दस बी, और सी क्या है इकाई के जगह में, यानी सी। तो ये ऑप्शन आपको कहाँ दिख रहा है ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। चलिए इस तरह आप सॉल्व करके टिक लगा दीजिएगा। चलिए हम लोग देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर तीन को। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन को लिखा हुआ है थ्री एक्स वाई जोड़ थ्री जोड़ टू एक्स और four plus four x minus three x y का योग कितना होगा, आपको सबको जोड़ के बताना है। चलिए जोड़ करते हैं। तो आपको सबसे पहले लिखना है three x y plus three plus two x, उसके बाद जोड़ करना है four plus four x minus three x y, ठीक है। चलिए इसको सॉल्व करिए। तो देखिए माइनस थ्री एक्स वाई और यहाँ माइनस थ्री एक्स वाई कट गया, तो यहाँ बचा कितना टू एक्स और यहाँ पर ही फोर एक्स, तो कितना हो जाएगा आपको सिक्स एक्स हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ थ्री है और यहाँ फोर है, तो जोड़ के कितना आ जाएगा सेवन, यानी ये आंसर हो जाएगा सिक्स एक्स प्लस सेवन, ठीक है। चलिए अगला चार नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चार में आपको बोला है कि थ्री टी माइनस फोर बराबर ग्यारह का हल क्या होगा, आपको वैल्यू निकालना है ना। चलिए तो दिया हुआ है थ्री टी माइनस फोर बराबर ग्यारह, आपको क्या करना है फोर को बराबर के इधर उठा के लाना है तो प्लस फोर हो जाएगा, दोनों को जोड़िए कितना आएगा पंद्रह, और टी को कर टी बराबर पंद्रह, नीचे कर दीजिए तीन, तीन के पहाड़ा में पंद्रह कितना बार में कटेगा पाँच बार में, यानी टी बराबर कितना आ गया पाँच, यही आंसर हो जाएगा। अब इसी तरह बना लीजिए, अब इसको नोट कर लीजिए वीडियो को पोस्ट करके, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखिए लिखा है three x q y plus two x square y plus पंद्रह एक्स वाई को थ्री एक्स वाई से भाग देना है। चलिए हम लोग भाग लगाते हैं। तो भाग लगाने के लिए सबसे पहले आपको थ्री एक्स क्यू वाई है ना, क्यू वाई दिया हुआ है, ठीक है, क्यू वाई, उसके बाद प्लस में दिया हुआ है टू एक्स स्क्वायर वाई, उसके बाद प्लस में दिया हुआ है पंद्रह एक्स वाई। अब पूरा को आप भाग लगा दीजिए किससे, थ्री एक्स वाई से, और थ्री एक्स वाई से आपको तीनों को अलग अलग लिख दीजिए, यानी थ्री एक्स क्यू वाई बटा में कितना आ जाएगा three x y plus two x square y, और बटा में आ जाएगा थ्री एक्स वाई प्लस पंद्रह एक्स वाई बटा थ्री एक्स वाई। सबको अलग अलग बांटें। देखिए यहाँ से ये थ्री थ्री कट जाएगा, वाई वाई कट जाएगा, एक्स ऊपर में तीन गो है नीचे एक है, तो यहाँ कटेगा तो कितना बचेगा एक्स स्क्वायर बचेगा, ठीक है। प्लस यहाँ से देखिए आपको वाई वाई कट गया, एक्स से एक एक्स कटा तो ऊपर बच गया टू एक्स और नीचे बच गया थ्री, प्लस यहाँ से देखिए तीन पचे पंद्रह कटेगा, एक्स वाई एक्स वाई कटेगा, यानी क्या बचेगा केवल पाँच बचेगा। यही आंसर है, x square plus two x बटा थ्री प्लस फाइव, ठीक है। आप इसे नोट कर लीजिए। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखेंगे। तो हम लोग को पाँच नंबर था ना, कंप्लीट हो गया मैथ। अब हम लोग साइंस की ओर चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर साइंस, साइंस को हम लोग देखेंगे। हम लोग का मैथ पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। चलिए तो हम लोग विज्ञान को देखते हैं। देखिए विज्ञान का प्रश्न वन में लिखा हुआ है, वायु एवं जल कई कारणों से प्रदूषित हो रहे हैं। प्रकृति वातावरण में होने वाले ऐसे अवांछित एवं हानिकारक परिवर्तन को प्रदूषण कहते हैं। इसी प्रकार से हमारे परिवेश में अत्यधिक शोर किस प्रकार की समस्याओं का कारण बनता जा रहा है? ऑप्शन ए ध्वनि प्रदूषण, ऑप्शन बी स्वास्थ्य संबंधी समस्या, ऑप्शन सी बहरेपन की बीमारी, ऑप्शन डी सारे विकल्प सही हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? सारे विकल्प सही हैं, यानी ऑप्शन डी पे आप टिक लगा लीजिए, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में लिखा हुआ है, धुएं में ठोस और तरल दोनों प्रकार के कण पाए जाते हैं। औद्योगिक क्षेत्रों में विशेषकर जाड़े के दिनों में धूम कोहरा का निर्माण होता है और इससे दमा, खांसी, गले में खरखराहट महसूस होती है। धूम कोहरा का निर्माण किन कणों के मिश्रण से होता है? तो ये होता है धुआं और कोहरा के मिश्रण से, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। दो का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, ठीक है, धुआं और कोहरा, धुआं प्लस कोहरा, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ लिखा हुआ है, ओजोन परत में लगातार होने वाले क्षय के कारण मनुष्यों एवं वायुमंडल में किस प्रकार का प्रभाव पड़ा है, इसका आपको आंसर देना है। तो हम लोग इसका आंसर को देखते हैं क्या होगा। देखिए इसका आंसर हो जाएगा, ओजोन परत के क्षरण की वजह से सूर्य से आने वाली हानिकारक हानिकारक परावैगनी किरणें पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश कर सकती हैं और पेड़ पौधों तथा जीव जंतुओं के लिए हानिकारक भी होती हैं। मानव शरीर में इन किरणों की वजह से त्वचा का कैंसर, श्वसन रोग, अल्सर, मोतियाबिंद जैसी बीमारियां हो जाती है, ठीक है। चलिए तो हम लोग अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है, संगमरमर का कैंसर किसे और क्यों कहते हैं, ठीक है, वर्णन करें। तो संगमरमर का कैंसर किसे कहते हैं और क्यों करते हैं, इसका वर्णन करना है। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर चार का आंसर देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चार का आंसर हो जाएगा, संगमरमर से कैंसर होने का कारण संगमरमर का संक्षारण है। संगमरमर का संक्षारण संगमरमर के पत्थरों पर होने वाली अम्लीय वर्षा के कारण होता है। उन ऐतिहासिक धरोहरों में जाने वाले मानव जब इन संक्षारित संगमरमर के पत्थर के संपर्क में आते हैं, इसका दुष्प्रभाव उन पर पड़ता है और कैंसर होने की संभावना हो जाती है। ठीक है, ये आंसर आप लिख लीजिए इसको। चलिए अब अगला देखते हैं हम लोग। देखिए अब question number five, question number five में लिखा हुआ है, वर्ष 2000 में झारखंड राज्य के निर्माण के बाद से विभिन्न जिलों में वायु प्रदूषण का स्तर 10 गुना तक बढ़ गया है, क्यों? वायु प्रदूषण पर नियंत्रण करने के दो उपायों का वर्णन करें। ठीक है, चलिए तो हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो जाएगा, कभी मौसम के लिहाज से बेहतर शहर माना जाने वाला रांची इन दिनों प्रदूषण के कारण बदनाम हो चुका है। रांची में प्रदूषण अलार्मिंग लेवल तक पहुंच चुका है। ठीक है, झारखंड प्रदूषण कंट्रोल बोर्ड के एक सर्वे के अनुसार राजधानी में हवा प्रदूषण पिछले पंद्रह पंद्रह वर्ष पंद्रह सालों में दस गुना बढ़ा है। ठीक है, पंद्रह सालों में कितना बढ़ा है? दस गुना बढ़ा है। अब आगे देखते हैं और क्या होगा इसका आंसर। देखिए, सिटी के पर्यावरण पर नज़र रखने वाले पुराने लोग बताते हैं कि अस्सी के दशक में मौसम इतना अच्छा हुआ करता था कि मेसरा जैसे इलाकों में ठंड के मौसम में छतों पर रखा पानी बर्फ में तब्दील हो जाता था। आज चारों ओर कंक्रीट के जंगल नजर आते हैं। हर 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 दिन हो रहे निर्माण के कारण प्रदूषण का लेवल बढ़ बढ़ रहा है। ठीक है, तो ये हम लोग का क्या हो गया, आंसर हो गया। अब इसके बाद हम लोग देख देखिए वायु प्रदूषण पर नियंत्रण। वायु प्रदूषण को नियंत्रण करने हेतु निम्न उपाय करते हैं। क्या करते हैं हम लोग? पहला, औद्योगिक संयंत्रों में फिल्टर आदि का प्रयोग। दूसरा, कारखानों को घनी आबादी से दूर स्थापित करना। ठीक है, दो बोला था, ये दो आप लिख लीजिएगा। ठीक है, चलिए तो हम अब नेक्स्ट देखते हैं क्या है। देखिए तो हम लोग का क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। तो साइंस में पाँच ही क्वेश्चन था, अब हम लोग सामाजिक विज्ञान को देखेंगे। ठीक है, चलिए तो हम लोग सामाजिक विज्ञान वाले सब्जेक्ट को सॉल्व करते हैं। देखिए सामाजिक विज्ञान का आपके पास पहला क्वेश्चन आता है, हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को कब मान्यता दी गई? ठीक है, चार ऑप्शन है, आपको बताना है कब मान्यता दी गई। तो ये दिया गया था अठारह सौ छप्पन में, यानी ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दो को। तो क्वेश्चन नंबर दो में लिखा हुआ है, निम्नलिखित भौगोलिक दशा किस फसल के लिए आद, आदर्श है, है ना। यहाँ पर कुछ एक स्टेटमेंट है, आपको पढ़ना है किस फसल के लिए आदर्श है। आर्द्र नमी युक्त जलवायु 24 डिग्री सेल्सियस तापमान 60 डिग्री से मतलब 60 से लेकर 100 सेंटीमीटर वर्षा, काली एवं जलोढ़ मिट्टी, ठीक है, और 2210 पाला रहित दिन, तेज चमकीली धूप चाहिए, ऐसा कौन से फसल में ये सारे चीज़ अप्लाई होते हैं? मक्का में, गन्ना में, कपास में या पटसन में, ठीक है। तो बताइए, तो इसका हो जाएगा क्या? कपास में, कपास के लिए ही चाहिए। देखिए कपास के लिए तो काली मिट्टी एकदम जरूरी है, है ना, ठीक है। तो हम लोग का दो का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर तीन एक मैप है, तो क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा हुआ है दिए गए विश्व के मानचित्र के अनुसार चावल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध विश्व के चार देशों के नाम को सही क्रम में आपको लिखना है, है ना। चार देशों के नाम है, यहाँ सही क्रम में लिखना है, किसमें क्या है, किस हिसाब से मानचित्र में अनुसार चावल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध, तो चावल उत्पादन के लिए प्रसिद्ध आपको जो यहाँ दिया गया है उसका क्रम सही क्या होगा उसको आपको बताना है, ठीक है। देखिए तो यहाँ पर एक नंबर में आपको क्या दिख रहा है, भारत, यहाँ भारत है, और ये दो नंबर में चीन है, और यहाँ पर ये तीन नंबर में क्या है, जापान यहाँ होगा, और ये जो चार नंबर है ये श्रीलंका की ओर इंगित कर रहा था। हम लोग ऑप्शन को देख लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए तो एक नंबर पे क्या आपको भारत दिख रहा है, तो पहले भारत होगा, एक नंबर पे क्या होगा, भारत, ठीक है। एक नंबर पे क्या आएगा, भारत। अच्छा दो नंबर, दो नंबर पे क्या है, दो नंबर पे आपका आ जाएगा चीन, तो भारत के बाद क्या आना चाहिए, चीन। अच्छा चीन, तीन, तीन नंबर में कौन है, जापान, यहाँ जापान है, याद रखना है आपको, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, जापान, और आखिरी में क्या है, श्रीलंका। तो आखिरी में श्रीलंका कहाँ है, तो कौन सा ऑप्शन में देखिए यहाँ भारत, चीन, जापान, श्रीलंका, यानी ऑप्शन नंबर डी हम लोग का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। देखिए हम लोग क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है अपने क्षेत्र राज्य की प्रमुख फसलों कृषि के प्रकार का वर्णन करिए। और ये टू नंबर आपको दिया जाएगा इसके लिए आंसर, आप इसका आंसर लिखिएगा तो टू मार्क्स का, ठीक है। तो इसका आंसर को हम लोग देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चार का देखिए, क्वेश्चन नंबर चार का आंसर हो जाएगा झारखंड की प्रमुख फसलें धान, मक्का, गेहूं, गन्ना, जौ और मडुआ है, ठीक है। ये प्रमुख फसल हो गया। अब कृषि के प्रमुख प्रकार, तो कृषि के प्रकार को देखते हैं। चलिए तो कृषि का देखिए पहला प्रकार यहाँ क्या है, मिश्रित खेती, यानी मिश्रित कृषि है, ठीक है। मिश्रित कृषि में लिखा हुआ है एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ उगाना मिश्रित कृषि कहलाता है, ठीक है। हम लोग अब इसके बाद वाला देख लेते हैं। देखिए इसके बाद लिखा हुआ है दो नंबर, दो नंबर में लिखा है मिश्रित खेती। इससे पहले क्या था, मिश्रित कृषि था, अब दो नंबर में हम लोग देखेंगे मिश्रित खेती। तो इसका आंसर हो जाएगा फसल उत्पादन के साथ साथ पशुपालन करना मिश्रित खेती कहलाता है, ठीक है। तीसरा शिफ्टिंग खेती, वनों को जलाकर उनके स्थान पर जगह बदल बदल कर खेती करना शिफ्टिंग खेती कहलाता है, ठीक है। तो ये पूरा हम लोग का क्या हो गया, आंसर हो गया। देखिए यहाँ से, है ना, ये पूरा आप चार नंबर का आंसर लिख लीजिएगा, ठीक है। वीडियो को आराम से रोक के लिख लीजिएगा, पूरा आपको दिख रहा होगा, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर हम लोग पाँच को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच में लिखा है सामाजिक न्याय की अवधारणा से आप क्या समझते हैं, अपने क्षेत्र के सुविधा एवं वंचित वर्गों की उपेक्षा के दो कारण बताइए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच का हम लोग आंसर देखते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर, सामाजिक न्याय से आज से एक ऐसे न्यायपूर्ण समाज की स्थापना से है जिसमें सामाजिक आर्थिक विषमताएं न्यूनतम हो, समाज समावेशी हो और संसाधनों का वितरण सर्वमान्य स्वीकृति सर्वमान्य स्वीकृति के आधार पर हो, ठीक है, सर्वमान्य स्वीकृति के आधार पर हो, ठीक है। इसके बाद बोला था ना अब दो कारण, तो देखिए कारण क्या है। सुविधा एवं वंचित वर्गों की उपेक्षा का कारण शिक्षा की कमी और अक्षमता है, ये इसका कारण हो गया, ठीक है। चलिए तो आप पूरा आप इसको अच्छा से लिख लीजिएगा, हम जूम करके एक बार में इसको कर देते छोटा। देखिए ये पूरा इसका क्या है आंसर है, आप लिख लीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है। ये हम लोग का क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्राचीन काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति कैसी थी बताइए, ठीक है। तो आपको बताना है कि प्राचीन काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति कैसी थी, तो हम लोग इसका आंसर देखते हैं क्या होगा। देखिए इसका आंसर हो जाएगा, प्राचीन काल में महिलाओं की सामाजिक स्थिति काफ़ी बेहतर थी। हड़प्पा सभ्यता के काल में समाज मातृसत्तात्मक था। ऋग्वैदिक काल में भी स्त्रियों की स्थिति सम्मानजनक थी। वे अपने पति के साथ यज्ञ कार्यों में सम्मिलित होती एवं दान दिया करती थी। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था। स्त्रियां भी शिक्षा ग्रहण करती थी। ऋग्वेद काल में लोपामुद्रा, घोषा सिक्का, ठीक है, घोषा सिक्का, अपाला जैसी विदुषी स्त्रियों का जिक्र मिलता है, ठीक है। अब आगे देखिए, विवाह ना करने की स्थिति में यदि पुत्री पिता के घर में ही रहती हैं तो वह पिता की संपत्ति में हिस्सेदार होती थी। सामान्यतः समाज में एक पत्नी प्रथा का ही प्रचलन था, लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते अंतर्वर्णीय विवाह, बहुविवाह, दहेज प्रथा आदि का प्रचलन हो गया। स्त्रियों की दशा ऋग्वैदिक काल की तुलना में अच्छी नहीं रह गई थी, ठीक है। ये आंसर हो गया पूरा। चलिए तो हम लोग का सामाजिक विज्ञान भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग संस्कृत सब्जेक्ट को देखते हैं। देखिए संस्कृत, तो संस्कृत में आपको एक यहाँ पर ही गद्यांश दिया हुआ पूरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। इस गद्यांश से खोज कर आपको ये कुछ क्वेश्चन है, इस प्रश्न का आपको उत्तर देना है। तो ये गद्यांश आप देख लीजिए, इसी से हम बता देते हैं कि आंसर क्या होगा, ठीक है। चलिए तो हम लोग एक नंबर का क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए जो पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न का जो आंसर है वो पहला प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। और जो दूसरा नंबर प्रश्न है इसका भी आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। आप पहला का ऑप्शन बी आंसर करिए और दूसरा का भी ऑप्शन बी आंसर करिए। चलिए हम लोग अब तीसरा नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा, क्वेश्चन नंबर जो तीसरा आपको दिख रहा है ना, उपनिषदा, ये वर्ड आपको मिलेगा पैराग्राफ में, मैं वहाँ दाग लगा दे रहा हूँ, आप लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर देखिए।
देखिए क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा आपका उपनिषदा से। कहाँ से हो जाएगा? उपनिषदा से, यानी आप टिक लगा लीजिए यहाँ से लेकर, ये देखिए यहाँ से उपनिषद आपको दिख रहा है ना, ये ये उपनिषदा से लेकर आपको पूरा यहाँ तक लिख देना है। ये क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर है, ठीक है। आप ध्यान से समझिए, क्वेश्चन नंबर तीन का ये क्या है, आंसर है, ठीक है। इसको आपको अच्छा से समझना है, ठीक है। चलिए क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं है, याद रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर ये रहा पूरा उपनिषद से लेकर यहाँ तक, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर पहले चार को देख लेते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है भारतीय संस्कृत्याः कयो स्थानम श्रेष्ठतम अस्तित्व, है ना, अस्ति। तो ये क्वेश्चन नंबर चार का चलिए पैराग्राफ में मैं टिक लगा देता हूँ, आप आंसर लिख लीजिएगा देखकर, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर जो चार था उसका आंसर आपको लिखना कहाँ से, यहाँ से लिखना है, ये पूरा उसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चार का, ठीक है। तो हम लोग का क्वेश्चन नंबर ये चार का आंसर हो जाएगा, पूरा कंप्लीट हो गया हम लोग का। चलिए इस प्रकार हम लोग का जो नवंबर मंथ का class-8 का जो Monthly Assessment का क्वेश्चन था उसका पूरा हम लोग आंसर को देख चुके हैं, ठीक है। आप वीडियो को पूरा अच्छा से देखिएगा अच्छे से। अगर आप अभी तक आप मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, ठीक है। चलिए तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।